हेलो हिमाचल वासियों, क्या हाल है? आइए जानते हैं हिमाचल प्रदेश की बड़ी खबरें और आज शाम तक के हिमाचल की मुख्य समाचार पर नजर डालते हैं। इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वही बड़ी खबर है कि कल फिर होगी कैबिनेट बैठक, ओल्ड पेंशन के साथ स्कूल डिनोटिफाई करने पर चर्चा संभव। जी बुधवार को मंत्रिमंडल की बैठक करने के एक दिन बाद ही शुक्रवार को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने दोबारा कैबिनेट बुला ली है। 3 मार्च को कैबिनेट की बैठक दोपहर 12 बजे राज्य सचिवालय में होगी। शायद मुंबई दौरे के कारण इस बैठक में उद्योग मंत्री हर्षवर्धन सिंह चौहान शायद शामिल नहीं हो पाए। वहीं आपको बता दें कि बजट सत्र से पहले सरकारी फाइलों पर चल रहे बहुत से मामले बुधवार की कैबिनेट में नहीं लग पाए हैं। वहीं एनपीएस कर्मचारी को ओल्ड पेंशन की एसओपी जारी होने का इंतजार था, लेकिन यह मामला भी बुधवार को नहीं लग पाया। वहीं बैठक में नए खोले गए डिग्री कॉलेजों का मामला तो गया था, लेकिन जयराम सरकार के आखिरी समय में खोले गए सरकारी स्कूलों का केस अब शुक्रवार की कैबिनेट में भेजा जा रहा है। वहीं अगला बड़ी खबर है कि वेतन पेंशन देने के बाद बिजली बोर्ड का खजाना खाली, 190 करोड़ का भुगतान, सरकार से नहीं मिली सब्सिडी। जब बिजली बोर्ड का आर्थिक संकट टला नहीं है, बोर्ड को फरवरी के आखिरी दिन तक सरकार से मिलने वाली सब्सिडी का भुगतान नहीं हुआ है और इस वजह से बोर्ड ने अपने तमाम खर्च रोक दिए हैं। वहीं बोर्ड ने फरवरी महीने का पूरा राजस्व वेतन और पेंशन पर लगा दिया है। बोर्ड ने करीब 190 करोड़ रुपए के फंड से अन्य खर्च रोककर इससे वेतन और पेंशन का भुगतान किया है। वहीं आपको बता दें कि बोर्ड के पास राजस्व का मुख्य साधन 125 यूनिट से अधिक बिजली खपत करने वाले उपभोक्ताओं की अदायगी ही है और इस राजस्व को बोर्ड बिजली खरीद, फील्ड की डिमांड और कर्मचारियों के भत्ते पर खर्च करता है। लेकिन इस बार इन तमाम खरीद को रोककर बोर्ड ने करीब 190 करोड़ रुपये 16,000 कर्मचारी और 29,000 पेंशनरों पर खर्च किए हैं। इसके अलावा आउटसोर्स कर्मचारियों को भुगतान किया गया है। वहीं आपको बता दें कि अब मार्च में राज्य सरकार की ओर से 200 करोड़ रुपये की सब्सिडी की अदायगी होती है तो बोर्ड लंबित खर्चों पर भुगतान करने की स्थिति में होगा। वहीं अगला बड़ी खबर है कि प्रभावितों को मिलेगा रोजगार पुनर्वास, प्रतिभा सिंह के लुहरी जल विद्युत परियोजना के अधिकारियों को निर्देश। जे लुहरी जल विद्युत परियोजना निर्माण अधीन चरण प्रथम 210 मेगावाट के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि परियोजना में प्रभावित परिवारों के पुनर्वास और उनका रोजगार सुनिश्चित किया जाना चाहिए। वहीं लुहरी जल विद्युत परियोजना चरण प्रथम के पुनर्वास व पुनर्व्यवस्थापन समिति बायल में संपन्न हुई। वहीं बैठक की अध्यक्षता करते हुए सांसद प्रतिभा सिंह ने उक्त आदेश देते हुए कहा कि इस परियोजना से प्रभावित लोगों के साथ किसी भी प्रकार का अन्याय नहीं होना चाहिए और लोगों की समस्याओं को सहानुभूतिपूर्वक निपटारा किया जाना चाहिए। इसके साथ ही प्रतिभा सिंह ने कहा कि प्रभावित परिवार जो इस परियोजना से पूरी तरह भूमिहीन हो गए हैं, उन्हें भूमि आवंटित की जानी चाहिए। उन्हें जहां बसाया जा रहा है उनके लिए सड़क, पेयजल, मल निकासी जैसी मूलभूत सुविधाओं पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। वहीं अगला बड़ी खबर है कि जेबीटी भर्ती के नतीजे पर पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का असर। जय हिमाचल में प्रारंभिक शिक्षा विभाग के तहत चल रही जेबीटी की बैच वाइज भर्ती में काउंसलिंग के नतीजे सुप्रीम कोर्ट के फैसले से प्रभावित रहेंगे। वहीं जेबीटी बनाम बीएड के केस में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला रिजर्व कर रखा है और इसी फैसले का असर हिमाचल में हो रही भर्ती पर भी होगा। वहीं आपको बता दें कि हिमाचल हाईकोर्ट ने अपने फैसले में यह बात कही है। हिमाचल में हो रही जेबीटी बैच वाइज भर्ती में बीएड अभ्यर्थियों को बुलाने के खिलाफ जेबीटी अभ्यर्थी हाईकोर्ट चले गए थे। इन्होंने काउंसलिंग की प्रक्रिया पर स्टे लगाने की मांग की थी। जब तक सुप्रीम कोर्ट से इस केस में फैसला नहीं आ जाता, हाईकोर्ट ने काउंसलिंग प्रक्रिया को रोका नहीं है, लेकिन यह कहा जी है कि जो भी फैसला सुप्रीम कोर्ट से आएगा उससे यह काउंसलिंग प्रभावित रहेगी।
वहीं दूसरी बड़ी खबर है कि मनाली में गंगानगर के शख्स से पकड़ा 71 ग्राम चिट्टा, होटल के कमरे से चल रहा था धंधा। जिला कुल्लू के मनाली में पुलिस ने चिट्टा बरामद किया है। एसपी साक्षी वर्मा ने बताया कि मनाली के अंतर्गत पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर मनाली में एक होटल में कमरा नंबर 103 से अभिषेक शर्मा निवासी नहरी कॉलोनी जिला गंगानगर के कब्जे से 71 ग्राम चिट्टा बरामद किया गया। वहीं आरोपी परचून में अल्प मात्रा में चिट्टा बेचने का अवैध धंधा कर रहा था। आरोपी के विरुद्ध पुलिस थाना मनाली में मादक पदार्थ अधिनियम के तहत अभियोग दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसे अदालत में पेश किया जा रहा है। वहीं और एक बड़ी खबर है कि केसीसी बैंक ने शुरू की यूपीआई सेवा, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने किया शुभ आरंभ। जय प्रदेश के अग्रणी बैंकों में शुमार कांगड़ा केंद्रीय सहकारी बैंक समिति ने अपने ग्राहकों को बड़ी सौगात देते हुए भीम यूपीआई सेवा की शुरुआत कर दी है। वहीं शिमला सचिवालय में प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बैंक के अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया की उपस्थिति में भीम यूपीआई का विधिवत शुभारंभ किया। वहीं आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ने इस मौके पर बैंक द्वारा पेंशन भोगियों के लिए शुरू किए गए नए सावधान ई पेंशन की भी शुरुआत की। इस मौके पर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बैंक के अध्यक्ष व उनकी टीम को इन नई उपलब्धियों के लिए बधाई देते हुए बैंक को नई बुलंदियों पर ले जाने का आह्वान किया और सरकार की ओर से बैंक को भरपूर सहयोग देने का आश्वासन दिया। वहीं अगला बड़ी खबर है कि भुंतर में माइक्रोलाइट एयरक्राफ्ट उड़ाएंगे एनसीसी के कैडेट्स, एयरपोर्ट अथॉरिटी ने विशेष लिंक ट्रैक बनाने का किया शुभ आरंभ। जे प्रदेश के सबसे पुराने कुल्लू मनाली एयरपोर्ट भुंतर में एनसीसी कैडेट्स को माइक्रोलाइट एयरक्राफ्ट के प्रशिक्षण का सपना अब पूरा होने वाला है। साल 2008 से लटके इस प्रोजेक्ट के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ने अहम कदम उठाते हुए विशेष ट्रैक बनाने का कार्य आरंभ कर दिया है। इसी बजट के तहत उक्त विशेष ट्रैक को बनाने के कार्य का श्री गणेश बुधवार को किया गया। वहीं एयरपोर्ट अथॉरिटी भुंतर के निदेशक नीरज कुमार श्रीवास्तव ने इसका भूमि पूजन कर शुभ आरंभ करवाया, तो अथॉरिटी के अन्य अधिकारी भी इस दौरान मौजूद रहे। उन्होंने बताया कि उक्त प्रशिक्षण के लिए प्रदेश सरकार के साथ एमओयू हुआ था और राज्य सरकार ने इसके लिए सुविधाएं प्रदान करने की बात कही थी। वहीं दूसरी बड़ी खबर है कि अस्पताल में नौकरी दिलाने के नाम पर ठग लिए 7.75 लाख, सुंदरनगर में पेश आया 420 केस। जे सिविल अस्पताल सुंदरनगर में नौकरी दिलाने के नाम पर लाखों रुपए की ठगी करने का मामला सामने आया है। इस संदर्भ में शिकायतकर्ता की शिकायत के आधार पर पुलिस थाना सुंदरनगर में मुकदमा 420 का दर्ज कर लिया गया है और पुलिस ने आगामी कार्रवाई तेज कर दी है। वहीं दूसरी बड़ी खबर है कि ड्राइंग मास्टर भर्ती में भी गड़बड़, एफआईआर दर्ज, विजिलेंस को जांच में मिली कई आपत्तिजनक साक्ष्य। जेओआईटी पेपर लीक मामले की जांच में अब ड्राइंग मास्टर की परीक्षा भी सवालों के घेरे में आ गई है। विजिलेंस की एसआईटी को ड्राइंग मास्टर परीक्षा में भी कई आपत्तिजनक साक्ष्य मिले हैं, जिसके बाद कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित की गई इस परीक्षा के मामले में भी एफआईआर दर्ज की है। वहीं कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित की गई पोस्ट कोड 980 की परीक्षा से संबंधित चल रही पूछताछ के दौरान एसआईटी द्वारा पर्याप्त आपत्तिजनक साक्ष्य एकत्र किए गए हैं। इनके आधार पर इस मामले की जांच के लिए विजिलेंस थाना हमीरपुर में एफआईआर दर्ज की है। वहीं मामले की जांच में गूगल पे के जरिए हुए हजारों रुपये के लेन देन की मनी ट्रेल भी विजिलेंस को मिली है।
वहीं अगला बड़ी खबर है कि कैबिनेट मीटिंग में शिक्षा स्वास्थ्य पर मंत्रियों से रिपोर्ट तलब, स्कूलों अस्पतालों में पद भरना सीएम की प्राथमिकता। जे मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में शिक्षा और स्वास्थ्य क्षेत्रों पर काफी लंबी चर्चा हुई है। इन दोनों विभागों से संबंधित मामलों पर मुख्यमंत्री ने उनके मंत्रियों को भी निर्देश दिए हैं कि उन्हें सरकारी स्कूलों और अस्पतालों में खाली पड़े पदों की संख्या और इन्हें भरने की रणनीति पर रिपोर्ट दी जाए। इस रिपोर्ट को अगले बजट में शामिल कर रिक्तियों को भरने के लिए राज्य सरकार बड़ा अभियान चलाएगी। वहीं आपको बता दें कि इन खाली पदों को भरने के लिए सबसे पहले युक्तिकरण की प्रक्रिया को अपनाया जाएगा और उसके बाद नई भर्तियों की प्रक्रिया शुरू होगी। दोस्तों, इससे आगे की खबरें सुनिए हमारे न्यूज संवाददाता के साथ।
खाई में लुढ़की कार, फिर हुआ धमाका, जलने से दो युवकों की मौत, एक घायल। जी हां, हिमाचल प्रदेश के मंडी जिला के पधर में बुधवार रात हुए भीषण सड़क हादसे में दो युवकों की जिंदा जलकर मौत हो गई, जबकि एक अन्य युवक गंभीर रूप से घायल हुआ है, जिसे मेडिकल कॉलेज नेरचौक रेफर कर दिया गया है। बता दें आपको कि हादसा रात करीब 11:30 बजे हुआ। हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। वहीं कार में आग लगने से जिंदा जले दोनों युवकों के कंकाल मात्र शेष बचे हैं, जिन्हें पुलिस ने कब्जे में ले लिया है। कैंसर कीमोथेरेपी इंजेक्शन का रेट घटा, हिमाचल में कम किए गए दाम, ब्लड प्रेशर शुगर की दवाई भी सस्ती, 80 दवाओं की नई कीमतें तय। जी हां, हिमाचल प्रदेश में कैंसर के मरीजों को कीमोथेरेपी के लिए लगने वाले इंजेक्शन का रेट कम हो गया है। राष्ट्रीय दवा मूल्य निर्धारण प्राधिकरण ने कैंसर रोगियों को बड़ी राहत देते हुए फिलग्रास्टिम इंजेक्शन की कीमत आधी कर दी है। NPPA उपनिदेशक महावीर सैनी ने इसकी पुष्टि की है। हिमाचल की सियासत में गर्म हो रहा हिंदुत्व का मुद्दा, सीएम सुखविंदर सिंह के बयान पर भाजपा आक्रामक। जी हां, हिमाचल में सत्ता संभालने के बाद सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बयान दिया था कि जिस प्रदेश में 97% हिंदू आबादी है, वहां कांग्रेस ने हिंदुत्व की विचारधारा रखने वाली भाजपा को चुनाव में शिकस्त दी है। उस समय भी सीएम सुखविंदर सिंह का ये बयान नेशनल मीडिया में सुर्खियों पर आया था। अब सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कांग्रेस के रायपुर अधिवेशन में इसी मुद्दे को छेड़ा है। सीएम ने रायपुर में कहा कि हिमाचल में हिंदुत्व की आबादी 97% है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी हिमाचल प्रदेश से आते हैं। ऐसे में कांग्रेस ने भाजपा को हराने की रणनीति बनाई और कांग्रेस की इंसानियत की विचारधारा ने भाजपा को शिकस्त दी। सीएम सुक्खू ने फिर बुलाई कैबिनेट मीटिंग, 3 मार्च को शिमला में होगी बजट भाषण पर चर्चा। जी हां, सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने एक बार फिर से कैबिनेट की मीटिंग बुलाई है। शिमला में 3 मार्च शुक्रवार को दोपहर 12 बजे मीटिंग रखी गई है। मीटिंग के बाद सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू का दिल्ली जाने का कार्यक्रम है, जहां कैबिनेट मीटिंग में आने वाले बजट सत्र को लेकर चर्चा होगी। बजट में शामिल किए जाने वाले घोषणाओं पर विचार किया जाएगा। बता दें आपको, इसमें सबसे प्रमुख ओल्ड पेंशन की योजना है।
पंजाबी गायिका मन्नत नूर को बुलाने पर विरोध, कार्यक्रम रद्द नहीं हुआ तो हिंदू जागरण मंच करेगा बहिष्कार। जी हां, सुजानपुर होली उत्सव का आगाज 5 मार्च को होना है, लेकिन इस बार राष्ट्रीय स्तरीय होली उत्सव विवादों में फंसता नजर आ रहा है। दरअसल पंजाबी गायिका मन्नत नूर की स्टार नाइट को लेकर हिंदू जागरण मंच ने सवाल उठाकर इसे रद्द करने की मांग तेज कर दी है। इस सिलसिला में पिछले दिनों हिंदू जागरण मंच के पदाधिकारियों ने डीसी हमीरपुर देवश्वेता बनी को ज्ञापन सौंपा था। अब कई अधिकारियों को मेल भेजा गया है।